वक्फ संशोधन बिल 2024 को सदन पटल पर रख दिया गया है। 44 संशोधन इसमें किए गए हैं। वो संशोधन क्या है, पहले क्या था, अब क्या है और इसको लेकर अब किस तरह से विपक्ष आक्रामक तेवर दिखा रहा है, इस पर बातचीत करने के लिए अमित भी मेरे साथ जुड़ गए हैं। अमित, बिल तो रख दिया गया लेकिन उस बिल पर अब बहुत हंगामा मच रहा है। लेकिन सबसे पहले हम अपने दर्शकों को बता दें कि पहले क्या था इस वक्फ बिल में, Waqf board के जो ये संशोधन किया गया उसमें, और अब क्या हो गया इस संशोधन के बाद। तो जरा बताइए कि कितने संशोधन हुए हैं और किस तरह से बदलाव देखने को मिलेगा अब इस बिल में।
चौवालीस सुधार की बात कही जा रही है नीलू, और जो मेन पॉइंट्स है वो हम दर्शकों को बता देते हैं। जो सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि waqf board के दावे पर सवाल नहीं है, लेकिन बदलेगा क्या कि दावों का वेरिफिकेशन होगा। पहले आप सवाल नहीं कर सकते थे, अब बदलाव ये है कि उसका वेरिफिकेशन किया जा सकता है।
और ये सबसे बड़ा है क्योंकि आप देखिए किसी की संपत्ति पर आप जाते थे, वहां पर अपना कब्जा करते थे और उसके बाद किसी तरह की कोई कानूनी लड़ाई नहीं की जाती थी।
दूस जी।
ये फर्क होगा आज के बाद जब, और खासतौर पर जब ये कानून का की शक्ल ले लेगा तब तो पूरी तरह से इंप्लीमेंट आ जाएगा ये।
आप जी जी। तो जैसा कि हमने आपको बताया कि पहला पॉइंट यही है कि waqf board के दावे पर सवाल नहीं था, अब यह है कि दावों का वेरिफिकेशन होगा। दूसरा था कि महिलाओं के लिए जगह नहीं है, अब बोर्ड में महिलाएं भी शामिल होंगी। तीसरा पॉइंट है कि सभी अधिकारी मुस्लिम होते थे, अब डीएम उसकी निगरानी कर सकते हैं, इस बात का प्रावधान किया गया है। चौथा पॉइंट है कि संपत्ति लेने की पूरी शक्ति थी, अब यह है कि बिना सत्यापन संपत्ति नहीं मिलेगी। ये चार बड़े बदलाव किए गए हैं, चौवालीस सुधारों में चार बड़े सुधार हैं जिसका जिक्र सरकार की तरफ से किया जा रहा है। नीलू।
बिल्कुल, और सबसे बड़ी बात देखिए ये है, बार बार जिस संपत्ति को लेकर कहा जा रहा था कि वक्फ की संपत्ति कहते हैं कि आ, सेना और रेलवे से आ, थोड़ी ही कम है, और ये कैसे हुआ? जब पहले था इसकी संपत्ति कम थी, लेकिन धीरे धीरे 2013 के बाद जब वक्फ संशोधन बिल लाया गया था, उसमें कुछ अमेंडमेंट किया गया था, सुधार किए गए थे, तो कहा जाता है कि अनलिमिटेड अधिकार दे दिए गए थे waqf board पर। इसमें कहा गया था कि जब भी वो चाहे किसी जमीन को अपने नाम कर सकती है और इस जमीन को अपने नाम करने के बाद कोई कानूनी लड़ाई नहीं होगी, यानी कि एक बार अगर वक्फ ने कह दिया कि हमारी जमीन है तो किसी तरह की कोई सुनवाई कहीं नहीं होगी। ये बड़ी बात है और वक्त की डिमांड भी थी इस चीज को लेकर अमित, और वो आज इस संशोधन में रखा गया है।
मुख्तार अब्बास नकवी ने यही बात कही है नीलू, उन्होंने कहा कि वक्फ और वक्त दोनों की डिमांड है, दोनों की ज़रूरत है, जिस इसलिए ये किया जा रहा है। और जो आपने कहा ना कि इतनी प्रॉपर्टी waqf board के पास कैसे आ गई, मतलब बीते वर्षों के जो आंकड़े जारी किए गए हैं, दो हज़ार नौ में नीलू इनके पास जो कुल संपत्तियां थी वो चार लाख एकड़ थी, मतलब सोलह सौ उन्नीस वर्ग किलोमीटर। और दो हज़ार बाईस के जो आंकड़े जारी किए गए उसमें नौ लाख चालीस हजार एकड़, मतलब अड़तीस सौ चार वर्ग किलोमीटर। मतलब आप सोचिए कि तेरह साल में दोगुने से भी ज्यादा संपत्ति बढ़ गई।
ज्यादा हो
अब सवाल ये खड़ा हो रहा है, अभी थोड़ी देर पहले मैं इस पर डिबेट भी कर रहा था नीलू, तो शादाब शम्स जो कि उत्तराखंड waqf board के चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा कि संपत्तियां तो बढ़ रही हैं, लेकिन जो दीनहीन हैं, जो मुसलमानों में जिनकी स्थिति बहुत ज़्यादा खराब है, जिनके कल्याण की बात कही गई थी इन संपत्तियों के जरिए, उनका कल्याण नहीं हो रहा है।
वो वैसे ही है। हाँ।
जो कुर्सी पर बैठे हैं वो अपना कल्याण कर रहे हैं और अपने जरिए अपने लोगों का कल्याण कर रहे हैं।
बिल्कुल, और इसके उदाहरण भी कई हैं। कई ऐसे मुस्लिम नेता हैं, खासतौर पर ओवैसी का नाम भी इसमें निकलकर सामने आ रहा है कि हैदराबाद में उन्होंने लीज की जमीन ली वक्फ की, और कहा जाता है कि बहुत सालों से ली गई है। इसका भी एक टाइम ड्यूरेशन होता है कि आप कितने दिनों तक वक्फ की संपत्ति को लीज पर ले सकते हैं। ऐसे कई ऐसे नाम हैं जो निकलकर सामने आ रहे हैं। इसलिए कहा जा रहा है कि जिस पर्पस के साथ waqf board को बनाया गया था, यानी कहा यह गया था कि मुस्लिमों के कल्याण के लिए बोर्ड बनाया गया है, उनके लिए एक ट्रस्ट बनाया गया है जिससे उनका कल्याण हो, लेकिन कल्याण उनका गरीबों का नहीं हो रहा है, बल्कि कल्याण हो रहा है बड़े-बड़े मुस्लिम नेताओं का, बड़े-बड़े मुस्लिम लोगों का। अब ऐसे में सीधे तौर से जब ये कानून बन जाएगा तो उन पर सीधे-सीधे एक वार कहा जा सकता है अमित, और कहीं ना कहीं जो एक दबदबा था मुस्लिम जो waqf board के चेयरमैन कह लीजिए, सदस्य कह लीजिए, या जिनका दबदबा था waqf board पर, उनकी तो कुर्सी हिल जाएगी, उनकी चूल्हे भी हिल जाएंगी।
आ, बहुत स्वाभाविक है नीलू, और जो लोग विरोध कर रहे हैं उनके आ, विरोध का कारण भी यही कहा जा रहा है। मतलब बीजेपी कह रही है कि जो लोग विरोध कर रहे हैं कारण यही क्योंकि उनका दबदबा है और वो कुछ गलत कर रहे हैं तभी तो विरोध कर रहे हैं। रही बात सियासी पार्टियों की, तो कांग्रेस पार्टी की तरफ से विरोध किया जा रहा है, सपा की तरफ से, टीएमसी की तरफ से, डीएमके की तरफ से, और कांग्रेस पार्टी की तरफ से केसी वेणुगोपाल ने तो सदन में यहाँ तक कहा कि महाराष्ट्र और हरियाणा में चुनाव है, इस वजह से आप ये सब कुछ करना चाहते हैं। आज आप मुस्लिमों के खिलाफ ये संशोधन एक्ट बिल लेकर आए हैं, कल को आप पारसियों के खिलाफ लेकर आएंगे, क्रिश्चियन के खिलाफ लेकर आएंगे, जैन के खिलाफ लेकर आएंगे। आप समुदायों में भेद पैदा करना चाहते हैं, तनाव पैदा करना चाहते हैं, इस वजह से आप ये सब कुछ कर रहे हैं।
और केसी केसी वेणुगोपाल को मैं भी सुन रही थी, उन्होंने कहा कि संविधान के मूल भावनाओं का हनन है ये बिल में जो संशोधन किया गया है। जो मुस्लिम्स हैं उनकी एक कह सकते हैं कि रीति रिवाज और धार्मिक परंपराएं और तमाम चीजें हैं, उसको आप कहीं ना कहीं एक तरह से उसका हनन करते दिखाई दे रहे हैं। इमरान मसूद ने भी कई ऐसे अनुच्छेद का जिक्र किया जिसमें मुस्लिम रस्म रिवाज की बात हो रही थी, या फिर कहा गया कि उनके कल्चर उसको किसी तरह से बीजेपी चाहती है कि खत्म कर दे, लेकिन ऐसा नहीं होगा। और हमने देखा कि सारी विपक्षी पार्टियां बहुत सारी बातें कर रही हैं कि जमीन बेच दी जाएगी, ये बीजेपी जमीन हथिया लेगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। संशोधन वक्त की डिमांड थी और इसीलिए ये संशोधन किया गया है। आपको भी ऐसा लगता है अमित?
और ऐसा नहीं नीलू कि कोई पहली बार किया जा रहा है, भाई उन्नीस सौ पंचानवे में नरसिम्हा राव सरकार ने भी किया था।
और जब जब इनके हित में किया गया था तब तो इन्होंने कुछ नहीं कहा, और आज इस तरह की बातें कर रहे हैं।
हाँ सही बात है, 2013 में जब असीमित अधिकार दिए गए तब तो विरोध के सुर नहीं सुनाई पड़े।
और आज जब ये कहा जा रहा है कि किसी को भी असीमित अधिकार क्यों, मतलब मैंने एक सवाल भी किया अभी डिबेट के दौरान, जो मुस्लिम स्कॉलर हमारे साथ जुड़े थे, मैंने कहा मान लीजिए किसी मुस्लिम महिला को तलाक दे दिया जाता है और इसके बाद जो पुरुष है उसका पति हो अपनी संपत्ति दान कर देता है, तो फिर वो मुस्लिम महिला अपने अधिकार के लिए लड़ाई लड़ने के लिए कहाँ जाए?
हाँ, कहाँ जाए?
आप कोर्ट कचहरी में चैलेंज कर नहीं सकते, आप वक्फ ट्रिब्यूनल में जाएंगे, लेकिन वहां पर भी कौन लोग बैठे हैं?
कोई सुनवाई, हाँ हाँ बिल्कुल
वही लोग बैठे हैं। तो अगर सरकार ये कह रही है कि समय की मांग है और उसमें बदलाव किया जाए, सुधार किया जाए, तो गलत क्या है? और ऐसा भी नहीं, अगर आपके पास कोई सुझाव है तो आप अपने सुझाव दीजिए। बहुत संभव है कि स्टैंडिंग कमेटी के पास या सिलेक्ट कमेटी के पास ये बिल जाए, आप वहां जाकर अपने सुझाव दीजिए, लेकिन पुरजोर तरीके से इसका विरोध करना ये बताता है कि आपने अपना एजेंडा सेट कर रखा है, आपने ड्राफ्ट को देखा नहीं, मसौदे को पढ़ा नहीं और आप पहले से विरोध करने लगे।
बिल्कुल पहले ही आप
इसका मतलब है कि आपका माइंडसेट था कि ये बिल आएगा और इसका हमें विरोध करना है।
बिल्कुल, तो देखिए विरोध करना ही एकमात्र उद्देश्य है इनका, लेकिन अभी चूंकि इसमें बहुत गुंजाइश है, जैसा अमित ने भी कहा, कोई विपक्ष का सुझाव है वो सुझाव दे, अगर लगता है स्टैंडिंग कमेटी में से भेजा जाना है तो भेजा जाए। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अब मुस्लिम समुदाय के अंदर से भी ये बातें उठने लगी हैं कि देखिए ये मुस्लिमों की भलाई के लिए संशोधन जरूरी था। एक तबका जो waqf board के बड़े ओहदे पर बैठा हुआ था वो और बड़ा होता चला गया, वो और अमीर होता चला गया, गरीबों के कल्याण के लिए waqf board ने कुछ नहीं किया। तो ये समय की मांग है, अगर waqf board को सही से चलाना है तो उसमें संशोधन करना पड़ेगा ताकि जिनकी जिस भी तरह से जमीन हथिया ली जाती है वो जमीन ना हथिया जाए। अंदर खाने भी मुस्लिम समुदाय से भी इस तरह की बात धर्मगुरुओं को भी हमने सुना, जो बहुत बड़े स्कॉलर हैं वो भी कह रहे हैं कि समय की मांग है। अमित
देखिए नीलू, एक तो आ, ऐसा नहीं है जब ये ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा था waqf board के तमाम सदस्यों से राय शुमारी की गई है, जो पूर्व सदस्य रहे हैं उनसे भी राय शुमारी की गई है, और शादाब शम्स जिसका जिसका जिक्र आप कर रही हैं, लूट खसोट का जिक्र, वो जो कि उत्तराखंड waqf board के चेयरमैन हैं, वो इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि लूट का अड्डा बना हुआ है waqf board. मतलब उन्होंने कहा कि तमाम राज्यों में यही चल रहा है और अगर सब कुछ चंगा है तो फिर उन्होंने कहा कि जिस दीनहीन के भले के लिए इस waqf board का गठन किया गया था, फिर उनकी स्थिति आज ऐसी क्यों है? ये सवाल उनकी तरफ से किया जा रहा है। मतलब जब waqf board का चेयरमैन, मौजूदा चेयरमैन ये मान रहा है कि लूट का अड्डा बना हुआ है और उसमें सुधार होना चाहिए, बदलाव होना चाहिए, तो फिर विरोध का आधार क्या है वो आपको बताना होगा। सिर्फ इसलिए नहीं कि आप विपक्ष में हैं इसलिए आप विरोध कर रहे हैं, बल्कि अगर उसके पीछे कोई आधार है, आपका कोई सुझाव है तो आप वो भी बताइए। सिर्फ इतना कहने भर से काम नहीं चलने जा रहा है कि महाराष्ट्र में, हरियाणा में चुनाव है तो इस वजह से आप ये बिल लेकर आए हैं। चुनाव तो हर साल कहीं ना कहीं देश में होते रहते हैं।
और हर हाँ, हाँ बिल्कुल, हर जगह चुनाव होते रहते हैं।
हाँ।
अब ऐसे में सवाल यही उठता है कि बिल तो रख दिया केंद्र सरकार ने, अब इस बिल का क्या होगा? संशोधन के बाद क्या स्टैंडिंग कमेटी को भेजा जाएगा या बिना किसी इसके इसे आ, पास आगे करा लिया जाएगा? इस पर हमारी नजर बनी रहेगी, इस पर लगातार अपडेट हम आपको देते रहेंगे।